शुक्रवार को ऊर्जा मंत्री नितिन राऊत ने nagpur में पत्रकारों से चर्चा की कि पत्र परिषद में राऊत ने कहा कि भाजपा पर विश्वास खो दिया है। वे अपना अस्तित्व दिखाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, चाहे वह विधान परिषद चुनाव हो या ग्राम पंचायत चुनाव। भाजपा हार गई। वे भविष्य के स्थानीय निकाय चुनाव में पानीपत के डर से पहले ही घिरे हुए हैं।
बिजली हर किसी का पसंदीदा विषय है, इसलिए लोगों की सहानुभूति पाने के लिए यह सब एक चाल है। भाजपा के पास फिलहाल कोई ठोस मुद्दा नहीं है। किसानों के मुद्दे पर केंद्र सरकार और भाजपा पूरी तरह से हार गए हैं। भाजपा समय-समय पर सभी मोर्चों पर केंद्र सरकार की विफलता, चीन के सामने आत्मसमर्पण और देश की आर्थिक स्थिति पर सार्वजनिक आक्रोश पर ध्यान आकर्षित करने के लिए विवादास्पद बयान और आंदोलन करने के लिए माफी मांगती है। राज्य में समग्र स्थिति को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और महाविकास अघाड़ी में तीनों दल नागरिकों को बेहतर सुविधा प्रदान करने का प्रयास कर रहे हैं। महाविकास अघाड़ी सरकार को जनता का समर्थन प्राप्त है और वह विकास के लिए प्रतिबद्ध है। corona के वैश्विक महामारी में भी एमएसईडीसीएल ने मृत्यु की आशंकाओं के बावजूद निर्बाध विद्युत आपूर्ति बनाए रखी। ऐसा करते समय एमएसईडीसीएल के कई कर्मचारी corona का शिकार हुए। हालांकि बिजली बिल की वसूली नहीं होने के कारण एमएसईडीसीएल का वित्तीय डॉलर गंभीर संकट में है। corona अवधि के दौरान राज्य के बिजली उपभोक्ताओं द्वारा करोड़ों रुपए खर्च किए जाने के बावजूद बिजली आपूर्ति में कटौती नहीं की गई थी। सभी प्रश्न हो सकते हैं, लेकिन पैसा प्रश्न नहीं हो सकता। बिजली उत्पादन के लिए कोयले और तेल का अग्रिम भुगतान करना पड़ता है। यदि लोग अपने बिजली बिलों का भुगतान नहीं करते हैं तो वे बिजली उत्पादन, बिजली खरीदी, ट्रांसमिशन और वितरण पर कहाँ खर्च करेंगे। सत्ता की कमी के कारण अपना विवेक खो चुकी भारतीय जनता पार्टी को कम से कम एक बार इस बारे में सोचना चाहिए। एमएसईडीसीएल ग्राहकों को नोटिस जारी कर अपने बिजली बिलों का भुगतान करने की अपील कर रही है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी यह प्रचारित कर रही है कि वह उपभोक्ताओं के साथ असंवेदनशील व्यवहार कर रही है। बैंक, बीमा कंपनियों ग्राहकों को ग्राहक सेवा प्रदान करते समय उनके बकाये के लिए नोटिस जारी करती है। यह भी एक ऐसी चीज है जिसे हमें ध्यान में रखना चाहिए। यदि बिजली उपभोक्ताओं को बिल और गलत बिल प्राप्त हुए हैं, जैसे कि कई बिलों की जांच की गई है, तो आज हम बिजली के बिल की जांच करेंगे और यदि कोई त्रुटि हो तो हम निश्चित रूप से इसे ठीक करेंगे, लेकिन मौखिक आरोप न लगाएं। एमएसईडीसीएल से बिल की जांच करें और अपनी संतुष्टि पाएं। चूंकि ग्राहक लॉकडाउन के दौरान घर पर था, इसलिए ग्राहक को सामान्य से अधिक बिजली का बिल मिलता था। इसलिए ग्राहक की शिकायत को तुरंत हल करने के लिए ऐसे बिजली बिल को एमएसईडीसीएल द्वारा अलग से जांच के लिए दिया जाता था। इसमें लॉकडाउन अवधि के साथ-साथ पिछले वर्ष के बिजली के उपयोग और इस अवधि के दौरान बिजली के बिल का भी विवरण है। ग्राहकों को शिकायतों को दर्ज करने के लिए दो अलग-अलग व्हाट्सएप नंबर और ईमेल भी दिए गए थे। भाजपा एमएसईडीसीएल का निजीकरण करके एमएसईडीसीएल को मुट्ठी भर पूंजीपतियों को सौंपने की कोशिश कर रही थी। जब फडणवीस सरकार सत्ता में थी, भाजपा ने इसी उद्देश्य से को वित्तीय संकट की खाई में धकेलने का पाप किया था। आज का आंदोलन इस पाप को ढकने का एक माफीनामा है। मोदी सरकार ने हाल ही में देश का बजट पेश किया। इसने विभिन्न राज्यों में बिजली वितरण क्षेत्र को निजी कंपनियों को सौंपने की योजना की घोषणा की। इस प्रस्ताव का महाविकास सरकार ने विरोध किया। इससे पहले मोदी सरकार ने एक बिजली बिल भी पेश किया था, जो राज्य के अधिकारों पर हमला करेगा और संघीय प्रणाली को कमजोर करेगा। महाविकास अघाड़ी सरकार द्वारा भी उनका विरोध किया गया। बीजेपी जो पूंजीपतियों की करतूत के रूप में काम कर रही है, महाविकास अघाड़ी सरकार के खिलाफ आंदोलन शुरू कर दिया है, क्योंकि यह केंद्र सरकार के एकाधिकार का विरोध करती है और एक या दो विशिष्ट पूंजीपतियों को एमएसईडीसीएल को सौंपती है। हालांकि भाजपा खुले तौर पर कह रही है कि उसका हॉल बोल आंदोलन बिजली के बिलों के खिलाफ है, लेकिन अब लोगों के ध्यान में आया है कि भाजपा राज्य सरकार की एमएसईडीसीएल को पूंजीपतियों को सौंपने के लिए इस हॉल बोल आंदोलन को अंजाम दे रही है। यदि भाजपा को वास्तव में यह महसूस होता है कि बिजली की जेब लोगों की जेब पर दबाव डाल रही है, तो इससे केंद्र पर राज्य सरकार द्वारा बिजली क्षेत्र के लिए मांगी गई दस हजार करोड़ रुपए की ब्याज मुक्ति वित्तीय सहायता को आगे बढ़ाने का दबाव होगा। इसकी मदद से राज्य में बिजली उपभोक्ताओं को बिलों में छूट देना संभव होगा। इस अवसर पर भाजपा से इस मांग के लिए केंद्र सरकार पर दबाव बनाने के लिए आंदोलन करने की अपील करना चाहूंगा। लोगों की आर्थिक स्थिति के लिए भाजपा जो करुणा दिखा रही है, वही सही मायने में पुतना मशी का प्रेम है। बिजली उपभोक्ता पेट्रोल और डीजल का भी उपभोक्ता है। हालांकि मूल्य वृद्धि उन पर कई बार लागू की गई। 2014 से पहले ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी के खिलाफ आंदोलन कर रही बीजेपी ने सत्ता में आते ही देश में ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी शुरू कर दी है। यह साबित करता है कि भारतीय जनता पार्टी केवल ईंधन की कीमतों में वृद्धि के खिलाफ आंदोलन कर रही थी जब यूपीए सरकार सत्ता में थी। इससे यह स्पष्ट है कि आज का भारतीय जनता पार्टी का हाल बोल आंदोलन राजनीति का एक हिस्सा है।
बिजली का बिल भरने के बारे में जो आंदोलन पूरे देश राज्य भर में चल रहा है, वो आंदोलन यह लोगों को फंसाने के लिए किया गया है और खुद का, खुद की हार को छुपाने के लिए करने का इनका प्रयत्न है। पिछली विधान परिषद का चुनाव हो या ग्राम पंचायत के चुनाव हो, उसमें भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से पराभूत हुई है, उनको डर है कि आने वाली महानगर पालिका जिला परिषदों के चुनाव में भी हम परास्त होने वाले हैं। इस डर के मारे वे अपने आप का अपना दर्द छुपाने के लिए यह आंदोलन कर रही है।
कैमरा पर्सन माइकल के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.